Salman Khan के घर पर हुई फायरिंग मामले ने फिर एक नया मोड़ लिया। क्या गैंगस्टर lawrence bishnoi का इसमें नहीं था कोई हाथ? जेल में बंद एक शूटर ने किए कुछ चौंका देने वाले दावे। salman khan house firing case लगातार सुर्खियों में बना है। बता दें, 14 अप्रैल को बांद्रा में सलमान खान के सी फेसिंग गैलेक्सी अपार्टमेंट पर सुबह 5 बजे करीब 5 राउंड ऑफ फायरिंग हुई। रिपोर्टेडली बाइक पर बैठे दो लोगों ने गैलेक्सी पर ये अटैक किया और जिस वक्त ये इंसिडेंट हुआ उस समय सलमान भी गैलेक्सी में थे। इसके बाद मुंबई पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन में कुछ लोगों को अरेस्ट किया, जिसमें विक्की कुमार गुप्ता, सागर कुमार पल शामिल है, जिन्होंने सलमान के घर गोलियां बरसाई थी। अब इस केस में एक नई डेवलपमेंट हुई है। रिपोर्टेडली अक्यूज्ड विक्की कुमार गुप्ता ने special MCOCA Maharashtra control of organised crime act court में बेल प्ली फाइल किया है। विक्की कुमार गुप्ता ने प्ली में मेंशन किया है कि वो lawrence bishnoi से इन्फ्लुएंस्ड था और इसलिए उन्होंने ये कदम उठाया। अक्यूज्ड विक्की कुमार गुप्ता ने क्लेम किया कि साबरमती जेल में कैद गैंगस्टर lawrence bishnoi का नाम इस केस से गलत जुड़ा है। रिपोर्ट्स के अनुसार गुप्ता ने दावा किया कि lawrence bishnoi का salman khan house firing case में कोई रोल नहीं है। रिपोर्टेडली आरोपी विक्की कुमार गुप्ता ने आगे कहा कि 1998 ब्लैक बक पोचिंग केस में शामिल एक्टर salman khan को डराने के लिए गोलियां चलाई गई थी और उनका इंटेंशन सलमान को हार्म करने का एकदम नहीं था। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, इस हादसे को अंजाम देने के लिए he did not get any call from Bishnoi. यही नहीं, शूटर ने अपने कन्फेशन में कहा कि पैंडेमिक के दौरान उसकी जॉब चली गई और वो कर्ज में डूब गए और जिसके कारण उसने ये क्राइम किया। वहीं salman khan ने इस मामले में दिए अपने स्टेटमेंट में क्लेम किया था कि इस सब के पीछे lawrence bishnoi का इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन अब अक्यूज्ड विक्की कुमार गुप्ता ने कुछ अलग ही दावा किया है। क्या इस केस में उनकी बेल ग्रांट होगी? रिपोर्टेडली इसकी हियरिंग अगस्त 13 को होगी।